सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम आपको प्रेरणा ऐप पर एक्टिविटी की फ़ोटो अपलोड करना बताएंगे। और प्रेरणा ऐप पर आप लोग चहक उत्सव कार्यक्रम की फ़ोटो कैसे अपलोड करेंगे उसकी भी जानकारी देंगे। इस प्रेरणा ऐप पर आप सभी लोग जो भी स्कूल्स में एक्टिविटी करते हैं, like SMC meeting, MDM, sports activities, uniform distribution, text book distribution, cultural activities, बहुत सारी एक्टिविटीज़ जो भी करते हैं, आप सब लोग इस प्रेरणा ऐप पर उन सारी एक्टिविटीज़ को इस ऐप के माध्यम से अपनी फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं। तो हम आपको आज चहक उत्सव कार्यक्रम की फ़ोटो कैसे अपलोड करनी है प्रेरणा ऐप पर, वो हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो आप सभी से हमारा विनम्र आग्रह है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, तभी हमारी सारी चीज़ें आपको क्लियर हो पाएंगी। सबसे पहले हम लोग अपने फ़ोन पर आते हैं और फ़ोन के एप्लीकेशन प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। जैसे ही प्ले स्टोर को ओपन करते हैं तो हम लोग सर्च बार में जाकर प्रेरणा ऐप लिखते हैं। जैसे ही प्रेरणा ऐप हम लोग लिखते हैं तो सर्च होकर के इस तरह का एक इंटरफेस आ जाता है। आप देख रहे हैं लिखा है प्रेरणा उत्तर प्रदेश। हमारे में पहले से मैंने इंस्टॉल कर रखा है इसलिए ओपन लिख के आ रहा है। जब आप प्रेरणा ऐप पर सर्च करेंगे, आपको इंस्टॉल नहीं तो यहाँ पर इंस्टॉल लिख के आएगा, आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम लोग इसको ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ओपन पर हम लोग क्लिक करते हैं, इस तरह का एक इंटरफेस आएगा। यहाँ पर हम लोग यूज़र आईडी की जगह पर हम लोग अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर आप अपने स्कूल के हेड का डाल डालेंगे और वही मोबाइल नंबर इसमें एंट्री एंटर करें जो आपके एमडीएम में सेव है, जिस पर एमडीएम की कॉल आती है। जैसे हम लोग यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करते हैं, उसके बाद हम लोग पिन एंटर करते हैं। जैसे ही ये एंटर करने के बाद लॉगिन करते हैं तो मेरे सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आएगा। आप देख रहे हैं डैशबोर्ड के नीचे हेडमास्टर का नाम, आपका डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और स्कूल का नाम लिख करके आता है। पर हमें इन सब एक्टिविटीज़ को कहाँ पर अपलोड करनी है वो हम आपको बताते हैं। आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे जाएंगे और आप देख रहे हैं यहाँ पर एसएमसी लिखा हुआ है। यहाँ पर एसएमसी लिखा हुआ है। जैसे आप लोग ये देख रहे हैं यहाँ पे एसएमसी लिखा हुआ है, इसी पे हमको क्लिक करना है। जैसे हम लोग इस पर क्लिक करते हैं तो मेरे सामने एक्स्ट्रा एक्टिविटी और रिपोर्ट खुल के आता है। तो हम लोग एक्स्ट्रा एक्टिविटी पे क्लिक करेंगे और मेरे सामने दो कॉलम बन के आते हैं।
नंबर एक कॉलम है सेविंग activity. सेविंग activity का मतलब है हम लोग अपनी activity को कहाँ पर सेव कर रहे हैं। तो हम लोग जो भी सारा काम करेंगे वो सेविंग activity में करेंगे। जब हमारी सारी चीज़ें अपलोड हो जाएंगी तो हम लोग उसके बाद में चेक करेंगे activity रिपोर्ट स्टेटस में कि हम लोग स्टेटस चेक करेंगे कि जो भी activity हमने अपलोड कर दी है गई हैं वो उसमें सेव हो गई हैं कि नहीं। उसके बाद में हम लोग सेविंग activity पे क्लिक करते हैं। जैसे ही सेविंग activity पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। आप यहाँ पर जब क्लिक करेंगे सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे तो यहाँ पे कई सारे मीनू खुल के आ जाएगा। आपको जिस कार्यक्रम की, जिस activity की फ़ोटो करनी है आप उस कार्यक्रम को सेलेक्ट करेंगे और उसकी फ़ोटो अपलोड करेंगे। जैसे ही हम लोग सेलेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आप देख रहे हैं sports, MDM, assembly, uniform, text book, sports, cultural, SMC, medical, शिक्षक विद्यार्थी रिलेशनशिप अभियान, ये सारी डायलॉग बॉक्स हमारा खुल के आ गया। इतनी सारी एक्टिविटीज़ को आप इस पर प्रेरणा एप पर अपलोड कर सकते हैं। तो जो हमारा चहक उत्सव कार्यक्रम हमारे विद्यालयों में मनाया गया है, जिसमें कक्षा एक के विद्यार्थी शामिल हुए तथा उनके माता-पिता भी शामिल हुए, तो हम लोग चहक उत्सव कार्यक्रम की फ़ोटो शिक्षक विद्यार्थी रिलेशनशिप अभियान में अपलोड करेंगे। शिक्षक विद्यार्थी रिलेशनशिप अभियान का मतलब शिक्षक विद्यार्थी आत्मीय संबंध, मतलब इसमें हम लोग इस चहक कार्यक्रम की फ़ोटो को अपलोड करते हैं। तो हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे इस वाले ऑप्शन को, जैसा कि आप सब लोग देख रहे हैं शिक्षक विद्यार्थी रिलेशनशिप अभियान को। जैसे ही हम लोग इस पर सेलेक्ट करेंगे शिक्षक विद्यार्थी रिलेशनशिप अभियान को, तो हमारा टाइटल और डिस्क्रिप्शन लिखने को आएगा। तो हम लोग टाइटल लिखेंगे यहाँ पे, जो हम लोगों ने कार्यक्रम कराया है, जो activity कराई है, उसका हमें यहाँ पे टाइटल देना है। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे चहक, चहक कार्यक्रम, यहाँ पे चहक उत्सव कार्यक्रम लिख दिया। यहाँ पे हम लोगों ने चहक उत्सव कार्यक्रम लिखा क्योंकि हमारे यहाँ यही activity मनाई गई। वेन्यू क्या है? वेन्यू का मतलब ये है, ये यहाँ पे उन्होंने बाई आपकी लोकेशन सर्विस ऑन है, बाई डिफ़ॉल्ट जहाँ से आप कर रहे हैं वहाँ की लोकेशन ले ली, पर आपको इसको एडिट करके आप अपनी लोकेशन जहाँ पर ये प्रोग्राम मनाया गया वेन्यू वहाँ डाल देंगे। जैसे यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं हम लोगों ने जहाँ पर ये कार्यक्रम मनाया उसकी डिटेल लिख दी और किस डेट में ये कार्यक्रम मनाया गया वो डेट हम लोग सेलेक्ट करते हैं। जैसे ये कार्यक्रम 9 नवंबर को मनाया गया, वो हम लोगों ने इस डेट को सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद में हम लोग ये जो कैमरे का आइकन बना हुआ है, यहाँ पर जैसे आप लोग देख रहे हैं ये कैमरे का आइकन बना हुआ है। जैसे हम लोग इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करते हैं, अगर आप कार्यक्रम हो रहा है तो आप लोग तुरंत की फ़ोटो लेना चाहते हैं तो आप सब लोग यहाँ पर कैमरे पर क्लिक करेंगे। जब कैमरे पर क्लिक करेंगे ऑन स्पॉट फ़ोटो लेके अपलोड कर सकते हैं। अगर पहले कार्यक्रम हो चुका है, बाद में आप एप्लीकेशन पर फ़ोटो अपलोड कर रहे हैं तो आप इसमें ब्राउज इमेज में जाएंगे, इस वाले बॉक्स में। यहाँ पर जाने के बाद क्लिक करेंगे तो जो आपके फ़ोन स्टोरेज में जो पहले से ली हुई फ़ोटो रखी हैं उनको वहाँ से पिकअप करके आप लोग अपलोड करेंगे। जैसे हम लोग ब्राउज इमेज पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे गैलरी का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे जहाँ पे हमारी फ़ोटो रखी हुई हैं वहाँ पे हम लोग जाते हैं। रहा हूँ। जैसे यहाँ पर मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट कर ली और यहाँ पे फिर हम लोग ऐड एंड सेव बटन पर क्लिक करेंगे। जब हम लोग ऐड एंड सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो जो हमने फ़ोटो सेलेक्ट की है वो यहाँ पर सेव हो जाएगी। जैसे ही ऐड एंड सेव पे क्लिक करते हैं, फ़ोटो नीचे लिख के आया सेव्ड सक्सेसफुली। फिर उसके बाद में हमारी फ़ोटो सेव हुई है कि नहीं, तो हम लोग यहाँ पे एक्टिविटी रिपोर्ट स्टेटस में उस फ़ोटो को करते हैं। तो इस तरह से हमारी जो फ़ोटो है, ये देखिए, एक हमारी फ़ोटो जो पहले मैंने सेव की थी वो हमारी फ़ोटो यहाँ पे अपलोड हो गई है। तो आपके सामने ये देखो इसमें शो हो रही है। तो आप लोग ये इस फ़ोटो को भी देख सकते हैं। जैसे ही आप सब लोग यहाँ इस फ़ोटो पर शो इमेज पर क्लिक करेंगे तो वो फ़ोटो जो आपने अपलोड की है वो खुलकर आ जाएगी। ये जैसे मैंने शो इमेज पे क्लिक किया तो ये देखो फ़ोटो मैंने किसकी चहक उत्सव की फ़ोटो अपलोड की, ये मेरे सामने ओपन होकर आ गई है। उसके बाद में हम लोग बैक, तो आप लोग देख सकते हैं कि हमारी फ़ोटो इसी तरह से सब अपलोड हो जाएंगी। आप उसके बाद बैक जाके देख सकते हैं, यहाँ पे सेविंग एक्टिविटी में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी आप एसएमसी मीटिंग जो हमारी हर महीने की प्रथम बुधवार में आयोजित होती है, तो आप एसएमसी मीटिंग पे क्लिक करेंगे। जैसे ही टाइटल डालेंगे कि कहाँ पे हमारा मतलब एसएमसी मीटिंग का टाइटल क्या है, उसका एजेंडा क्या है वो लिखेंगे, वेन्यू कहाँ पे मीटिंग ये आयोजित हुई वो डालेंगे, डेट डालेंगे, फ़ोटोस इसके ऐड एंड सेव कर देंगे। इसी तरह से आप यूनिफॉर्म की, टेक्स्ट बुक की, इसी तरह से अपने प्रोग्राम की फ़ोटो आप लोग प्रेरणा ऐप पर अपलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।